Hello everyone and welcome to study with Sunil. उम्मीद करता हूँ कि आप हमेशा की तरह अच्छे ही होंगे और आज का लेसन अपन शुरू करते हैं reasoning के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की जो अपन ने सीरीज शुरू कर रखी है उसको अपन कंटिन्यू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपको दे रखा है, अष्टभुज का जो संबंध है वो चौंसठ के साथ में है, सप्तभुज का वही संबंध किसके साथ में होगा ये आपको बताना है। देखो अष्टभुज में कितनी भुजाएं होती हैं, तो देखो अष्टभुज में आठ भुजाएं होती हैं जैसा कि नाम से स्पष्ट है। तो आठ का स्क्वायर कितना होता है, चौंसठ होता है, जो कि आपको आगे दे रखा है। उसी तरीके से सप्तभुज में कितनी भुजाएं होती हैं, सात भुजाएं होती हैं, तो सात का स्क्वायर कितना होता है, फोर्टी नाइन यानी कि उनचास होता है। उनचास आपको ऑप्शन फर्स्ट में दे रखा है, इसलिए ऑप्शन फर्स्ट क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। काफ़ी ईजी था, इतना ज़्यादा ये हार्ड क्वेश्चन नहीं था। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन, सी जी एल टीयर फर्स्ट में आया हुआ है लास्ट ईयर छः सितंबर को। देखो दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षर या शब्द या संख्या को चुनना है। ए सी ई जी इसका जो संबंध है वो बी डी एफ एच के साथ में है, वही संबंध आपको पी आर टी वी का किसके साथ में ये बताना है। तो देखो यहाँ पर अपन इस बार हर की नंबरिंग नहीं लिखेंगे क्योंकि बहुत से क्वेश्चन अपन ने ये सोल्व कर लिए हैं कोडिंग डिकोडिंग वाले में से। तो देखो ए है वो एक नंबर पर आता है, बी है वो दो नंबर पर आता है, यानी कि प्लस का एक ऐड हो गया। सी है वो तीन नंबर पे आता है, डी चार नंबर पे, यानी कि प्लस का एक और ऐड हो गया। ई पाँच नंबर पे आता है, एफ छः नंबर पे आता है, यानी कि प्लस का एक ऐड हुआ है। जी सात नंबर पे, एच आठ नंबर पे, यानी कि प्लस का एक ऐड हुआ है। तो बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। पी सोलह पर आता है, सत्रह पर क्या होता है, क्यू कतरा सत्रह आता है। बाद में आर के बाद में एस आता है, टी के बाद में यू आता है और वी के बाद में डब्ल्यू आता है, यानी कि क्यू एस यू डब्ल्यू। देखो यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट में Q S U W option first में दे रखा है, ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, ये भी आपका आया हुआ है सीजीएल टीयर फर्स्ट में तीन सितंबर को। निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम अक्षर या समूह है कौन सा है वो आपको चुनना है। चार आपको दे रखे हैं। देखो इसकी यहाँ पर नंबरिंग लिख लो, यहाँ पर आपको आराम से समझ में आ जाएगा देखते ही। पाँच लिख रखा है, आठ है, उसके बाद में दस है। नीचे आओगे तो दस दे रखा है, तेरह दे रखा है और बारह दे रखा है। पी सोलह दे रखा है, एस उन्नीस दे रखा है और आर अट्ठारह दे रखा है। वी बाईस दे रखा है, बाद में वाई पच्चीस दे रखा है और एक्स चौबीस दे रखा है। देखो बाईस से पच्चीस होने में कितना ऐड हुआ है, प्लस का तीन ऐड हुआ है, और पच्चीस से चौबीस होने में माइनस का एक। सोलह से उन्नीस होने में प्लस का तीन ऐड हुआ है और उन्नीस से अट्ठारह होने में माइनस का एक। दस से तेरह होने में प्लस का तीन ऐड हुआ है और तेरह से बारह होने में माइनस का एक। पाँच से आठ होने में प्लस का तीन ऐड हुआ है और आठ से दस होने में प्लस का दो ऐड हुआ है। देखो यहाँ पर प्लस का तीन माइनस का एक, प्लस का तीन माइनस का एक, प्लस का तीन माइनस का एक, लेकिन प्लस का तीन और प्लस का दो यहाँ पर ऐड हुआ है, यानी कि आठ और दस के बीच में। आठ और दस पाँच, ये किसके नंबरिंग थी, ई एच जे की ये नंबरिंग थी, ऑप्शन फर्स्ट की थी, इसलिए ये आपको इसमें विषम दे रखा है, ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन देखो, ये भी सीजीएल टीयर फर्स्ट में आया हुआ है। पाँच सौ का जो संबंध है वही आपको सात का किसके साथ में ये बताना है।
बाकी के जो क्वेश्चन थे उनमें से थोड़ा सा ये टिपिकल है, इतना ज़्यादा नहीं है वैसे, टिपिकल नहीं कह सकते इसको। देखो पाँच का सौ के साथ में क्या संबंध हो सकता है, ये देखो आप। पहले तो पाँच का क्या करोगे आप, वर्ग करो, पाँच का वर्ग करोगे तो कितना आएगा, पच्चीस आएगा, ठीक है। उस पच्चीस को चार से मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या जाएगा, सौ आ जाएगा। उसी तरीके से आपको सात दे रखा है तो सात का पहले तो स्क्वायर करो, सात का स्क्वायर कितना होता है, उनचास होता है। उनचास को चार से मल्टीप्लाई कर दो तो उनचास को चार से मल्टीप्लाई करोगे तो नौ चौक छत्तीस हो गया, तीन बाद में चार चौक सोलह और सोलह तीन उन्नीस, यानी कि वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, एक सौ छियानवे आपको ऑप्शन सेकंड में दे रखा है, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मकान का जो संबंध दीवार से है, जिस तरीके से संबंधित है उसी प्रकार से दीवार का संबंध किससे है। देखो यहाँ पर ये मकान है, मकान का जो संबंध है वो दीवार के साथ में है, तो वही संबंध आपको बताना है कि दीवार का किसके। देखो दीवार से मिलकर मकान बना होता है, यानी कि मकान का जो मूल हिस्सा है वो दीवार ही होती है। उसी तरीके से दीवार जो होती है वो किससे मिलकर बनी होती है, दीवार सीमेंट से मिलकर बनी होती है, ईंटों से मिलकर, रेत से या फिर ढलान से। तो देखिए रेत और ढलान तो कोई कहीं पर कोई संबंध ही नहीं है। सीमेंट होती है लेकिन ये मूल पदार्थ नहीं होता। ईंट जो होती है दीवार वो ईंटों से मिलकर बनी होती है। आप खुद से जब इसको इमेजिन करोगे तो दीवार का जो संबंध मकान के साथ में है तो वही संबंध दीवार का किसके साथ में होगा, ईंट के साथ में होगा, ठीक है। इसलिए ईंट आपको ऑप्शन सेकंड है और ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, यहाँ पर भी आपको असमान शब्द या संख्या या वर्ण आपको पता करना है। तीन सौ तैंतालीस, सात, पाँच सौ सोलह, आठ, दो सौ सोलह, छः, सात सौ उनतीस, नौ। मैंने आपको पहले भी कहा था एक से लेकर तीस तक आपको वर्ग और क्यूब याद करने हैं, क्योंकि reasoning में इसका बहुत बड़ा रोल अदा होता है। एक से लेकर तीस तक सभी आपको वर्ग और क्यूब याद होने चाहिए। अगर आपको याद है तो ये क्वेश्चन आप देखते ही समझ जाओगे, क्योंकि इसमें ऐसी कोई भेद ही नहीं है। सात का क्यूब कितना होता है, तीन सौ तैंतालीस होता है। आठ का क्यूब कितना होता है, आठ का कितना होता है, पाँच सौ बारह होता है। आपको दे कितना रखा है, पाँच सौ सोलह दे रखा है। छः का क्यूब कितना होता है, दो सौ सोलह होता है। छः छः छत्तीस और छत्तीस एक दो सौ सोलह। बाद में नौ का क्यूब तो सात सौ उनतीस होता है। कल भी अपन ने जो क्वेश्चन सोल्व किया था उसमें नौ का क्यूब आया था सात सौ उनतीस, एक बटा सात सौ उनतीस आया था ना कल, अगर आपने वो reasoning का वीडियो देखा है तो। तो कहने का मतलब है कि आगे वाली जो संख्या दे रखा है ना उसका क्यूब है वो पहले वाली संख्या है, लेकिन सेकंड ऑप्शन में ऐसा नहीं है। सेकंड ऑप्शन में आगे आठ दे रखा है, आठ का क्यूब पाँच सौ बारह होता है, लेकिन आपको पाँच सौ सोलह दे रखा है, इसलिए ये क्या हो जाएगा यहाँ पर गलत हो जाएगा, ये विषम हो गया। आगे वाला देखो, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द, अक्षर या संख्या का युग्म कौन सा है वो बताना है। पाँच सौ तैंतालीस दे रखा है, चार सौ तिरपन है, दो सौ तैंतालीस है, चार सौ बत्तीस है, दो सौ चौंतीस है, तीन सौ बयालीस है, तीन सौ चौवन है, पाँच सौ तैंतालीस है। अब आप सबको ये सारी संख्याएं देख के पता चल गया कि दो चार तीन है, दो चार तीन है, दो तीन चार है, दो तीन चार, सारी जो संख्या है ना पहले वाली संख्या आगे वाली में, लेकिन फिर भी इनमें एक ऐसा विषम है जो तीन में तो वो समान रूल फॉलो होता है लेकिन एक में नहीं होता। ऐसी वो कौन सा युग्म है, कौन सा वो जोड़ा है, कौन सा वो अक्षर है, कौन सा वो शब्द है, वो आपको बताना है। देखो यहाँ पर तीन दे रखा है, तीन स्टार्टिंग में है ना, तीन यहाँ पर क्या दे रखा है, लास्ट में दे रखा है, ठीक है। दो आपको स्टार्टिंग में दे रखा है, दो यहाँ पर लास्ट में दे रखा है, दो आपको स्टार्टिंग में दे रखा है, दो यहाँ पर लास्ट में दे रखा है, पाँच यहाँ पर स्टार्टिंग में दे रखा है और लास्ट में क्या दे रखा है, तीन दे रखा है, जबकि होना लास्ट में क्या चाहिए था, पाँच होना चाहिए था, है ना। इसलिए ये ऑप्शन क्या हो गया यहाँ पर, भिन्न हो गया। थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यान देने की जरूरत थी, हालांकि संख्या यही है, बस इनको आगे पीछे करने का बस वही है। लास्ट में पहले वाली संख्या लास्ट वाली संख्या अन्य तीन ऑप्शन में समान है, लेकिन फर्स्ट ऑप्शन फर्स्ट जोड़ा फर्स्ट युग्म आपको ऐसा दे रखा है जिसमें पहले वाली संख्या और लास्ट वाली संख्या समान नहीं है, इसलिए ये इसका आंसर हो जाएगा। आगे वाला देखो, निम्नलिखित प्रश्न में से विकल्प में आपको विषम बताना है फिर से। पच्चीस और छत्तीस, एक सौ चौवालीस और एक सौ उनहत्तर, सौ, एक सौ इक्कीस, नौ और चौंसठ, इसमें से बताओ आप। अब आप सोचोगे पच्चीस से पाँच का स्क्वायर होता है, छः का स्क्वायर छत्तीस होता है, एक सौ चौवालीस बारह का स्क्वायर होता है, तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर होता है, दस का स्क्वायर होता है सौ होता है, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस होता है, तीन का स्क्वायर नौ होता है और आठ का स्क्वायर चौंसठ होता है। देखो ये पाँच का स्क्वायर है और ये छः का स्क्वायर है, ये बारह का स्क्वायर है, ये तेरह का स्क्वायर है, ये दस का स्क्वायर है, ये ग्यारह का स्क्वायर है, लेकिन ये तीन का स्क्वायर और ये आठ का स्क्वायर है। देखो पाँच छः बारह तेरह दस ग्यारह तीन और बाद में यहाँ पर चार आना चाहिए ना। अगर यहाँ पर सोलह होता तब तो ये यहाँ पर समान होता चार का स्क्वायर होकर, लेकिन तीन के और आठ के बीच में तो पाँच का डिफरेंस हो गया, यहाँ पर एक एक के डिफरेंस है संख्याओं में, इसलिए ये जो युग्म आपको दे रखा है नौ और चौंसठ, ये अन्य तीन युग्मों से अलग है, भिन्न है, विषम है, इसलिए ऑप्शन फोर्थ क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। आगे वाला देखो, भिन्न विकल्प आपको बताना है, बी डी जी के, ये आपको दे, देखो इनकी नंबरिंग लिख लो, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। दो चार सात और ग्यारह, सोलह अठारह इक्कीस और पच्चीस, छः सात दस और ग्यारह, ग्यारह तेरह और सोलह और बीस। देखो दो से चार, तो दो से चार होने में कितना ऐड हुआ, प्लस का दो ऐड हो गया। चार से सात होने में प्लस का तीन ऐड हो गया और सात से ग्यारह होने में प्लस का चार ऐड हो गया। यहाँ से देखो सोलह से अट्ठारह होने में प्लस का दो ऐड हुआ है, अट्ठारह से इक्कीस होने में प्लस का तीन ऐड हुआ है और इक्कीस से पच्चीस होने में प्लस का चार ऐड हुआ है। ग्यारह से तेरह होने में प्लस का दो ऐड हुआ है, तेरह से सोलह होने में प्लस का तीन ऐड हुआ है और सोलह से बीस होने में प्लस का चार ऐड हुआ है। छः से सात होने में प्लस का एक ऐड हुआ है, सात से दस होने में प्लस का तीन हुआ है और दस से ग्यारह होने में वापस प्लस का एक हुआ है। प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, लेकिन थर्ड ऑप्शन आपको ऐसा दे रखा है जिसमें प्लस एक प्लस तीन और प्लस एक, यानी कि यहाँ पर जो क्रम था ना ऐड करने का वो यहाँ पर गड़बड़ा गया है, ये सिस्टम यहाँ पर फेल हो गया। तो ऑप्शन थर्ड में हुआ है, ऑप्शन थर्ड आपको दे रखा है एफ जी जे के, इसलिए ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। आगे वाले में देखो विषम आपको तैरना, नौचालन यानी कि जल यात्रा, गोताखोरी और चालन यानी कि ड्राइविंग। इनमें विषम कौन सा है? देखो तैरना, जल यात्रा, गोताखोरी, ये तीनों ही किससे संबंधित हैं? ये तीनों ही वाटर से संबंधित हैं, जल से संबंधित हैं। लेकिन चालन, ड्राइविंग, ये जल से संबंधित नहीं है, ठीक है, इसलिए ये आपका विषम हो जाएगा, भिन्न हो जाएगा, ये चालन, ड्राइविंग, और यही इसका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया ही जानने को मिला होगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। For the time being this is the end of the video. Thanks for listening. God bless you all.